Hello friends, Divya LLB में आपका स्वागत है। तो आज का टॉपिक है Anticipatory bail और आज के इस वीडियो में हम Anticipatory bail के बारे में बात करने वाले हैं कि Anticipatory bail kya hoti he। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि Anticipatory bail आखिर होती क्या है। Anticipatory bail का मतलब होता है कि अग्रिम जमानत, यानी कि गिरफ्तार होने से पहले या गिरफ्तारी से बचने के लिए बेल लेना या जमानत लेने को Anticipatory bail कहते हैं। एक तो रेगुलर बेल होती है जो कि गिरफ्तार होने के बाद ली जाती है, और एक Anticipatory bail होती है जो कि गिरफ्तार होने से पहले ली जाती है।
कि वो पर्सन बेल लेकर गिरफ्तार होने से बचा रहे। सीआरपीसी सेक्शन 438 में Anticipatory bail का प्रोविजन किया गया है।
इसको हम अगर आसान शब्दों में समझे तो किसी पर्सन के अगेंस्ट एफआईआर फाइल की गई है किसी नॉन बेलेबल ऑफेंस के लिए, अब पुलिस उसको गिरफ्तार करना चाहती है और वो पर्सन चाहता है कि मैं गिरफ्तार ना हूँ, तो उसके लिए उसको Anticipatory bail के लिए अप्लाई करना होता है। अगर उसको कोर्ट से Anticipatory bail मिल जाती है तो फिर पुलिस उसको गिरफ्तार नहीं कर सकती है। तो चलिए अब बात करते हैं कि Anticipatory bail मिलती कैसे है। जैसे ही किसी पर्सन के अगेंस्ट एफआईआर फाइल की जाती है नॉन बेलेबल ऑफेंस में, तो उसे सबसे पहले सेशन कोर्ट में Anticipatory bail के लिए एक एप्लीकेशन देनी होती है। एक बार अगर सेशन कोर्ट से Anticipatory bail रिजेक्ट हो जाती है तो उसके बाद हाई कोर्ट में Anticipatory bail के लिए अप्लाई करना होता है। वैसे ज़्यादातर के केस में हाई कोर्ट से Anticipatory bail मिल जाती है, लेकिन इसके लिए एक शर्त है कि आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग रीजन होना चाहिए Anticipatory bail के लिए। तो दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे कि Anticipatory bail होती क्या है। Anticipatory bail जो होती है, गिरफ्तार होने से पहले या गिरफ्तारी से बचने के लिए कोर्ट से जमानत लेने को Anticipatory bail कहा जाता है। अगर आपको एक बार Anticipatory bail मिल जाती है तो फिर आपको पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकती है। फिर आपका ट्रायल चलता है और आपको सिर्फ पेशी पर जाना होता है। मगर ये बात आप ज़रूर ध्यान रखें कि Anticipatory bail की एप्लीकेशन गिरफ्तारी के बाद लगाई गई है तो Anticipatory bail कोर्ट द्वारा ग्रांट नहीं की जाएगी। तो इसके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि अगर आप गिरफ्तारी से अगर बचना चाहते हैं तो Anticipatory bail को गिरफ्तारी से पहले लगाई जाए, ना कि अरेस्ट के बाद। सेक्शन 438 ऑफ सीआरपीसी के अंतर्गत Anticipatory bail के लिए क्या-क्या सेक्शन आवश्यक है या कहें कि किन-किन सिचुएशंस में Anticipatory bail ग्रांट की जा सकती है, ये बताया गया है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ ज़रूर बताएं और आपके मन में अगर कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ ज़रूर पूछें और मेरे चैनल को ऐसे ही वीडियो पहले पाने के लिए Like एंड subscribe करना ना भूलें।